कि नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग एडवान्स एक्षल ट्रेनिंग सेंटर आई पीटी एक्षल स्कूल से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो टिटोरियल जहां हम सीखते हैं एडवान्स एक्षल कि आपके साथ डिसकॉस करने वाले हैं कि पावर पिवर्ट पावर पिवर्ट क्या है और पावर पिवर्ट को कैसे हम अपने मेनु बार में एक्टिवेट करेंगे लेकिन क्या होता है कि पावर पिवर्ट इससे दो है दो से जादा डेटा रिलेशनिप डेटा मोड दिखिकी के साथ Powerpivot और Powerpivot that Power tweaked का इसत को इस doğru करते देखिए इस्तमाल करने पेदा एक का संद्धन k परदा में पावर पिवर्ट को एक्टिए का से कि few pi by default आपके मेन बार्ण में पावट रुट होता नहीं है तो पाव घुल कृ चाहि phenomenon है अगर अगر आपके आप्सेट में जाने के बाद फिर आप एक बाद चेक करें अपने कस्टमाई रिबन में कि यहां पर अंचेक्ट तो नहीं है जिसे डेवलपर होता है कि आपको अंचेक्ट तो नहीं है यहां पर चलिए आगे बढ़ते हैं आड़ इंस पर क्लिक करेंगे अगर हमाई पास Customer Remind में नहीं हुआ तो आड़ इंस में आने के बाद यहां आपको Excel आड़ इंस दिख रहा है इस एक्सल आड़ इंस पर जाएंगे और इसमें सेलेक्ट करेंगे कॉम एड इन्स कॉम एड इन्स पर क्लिक किया और गो पर क्लिक करें पर पॉप आएगा इसमें बहुत सारे चीजे हैं इसमें आपको दीख रहा होगा इसको क्लिक करें और ओके करें कि उसके बाद थोड़ा सा टाइम ले गाए और लेने के बाद देखिए आपके यहां पर एक नया मेनु बार एड्ड हो गया पावर प्यूट का अब Power Pivot को कैसे स्ðслवार करते हैं किस तरहसे इस्त्माल करते हैं हम इसको आगे की वीडियो भी हम आपके sağpowered करने हैं। आप चाहते हों ऐसे जो ब्धहिए आप डॉट कॉम से प्रचेंज कर सकते हैं दूसरा आप मेरे साथ लाइव इंट्रेक्टिव सीखना चाहते हैं तो हमारे साथ आप लाइव इंट्रेक्टिव क्लास भी ले सकते हैं इसके लिए आप www.iptindia.com पर जाएं और वहां पर आप डैमो क्लास को रिजिटर्ट करें दुचा आप लाइव इंटिजार रहेगा और देमो क्लास का ओडू out न हिए अच्छा लगा तो लाइक किजिए चैनल को स्ब्सक्राइब किजिए अपने फेंड्स को रिक्यमेंड